हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप और स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल टॉक्स फॉर यू में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में St. Xavier कॉलेज का एंट्रेंस एग्ज़ाम का कटअप लिस्ट के बारे में बात करने वाला हूं, क्योंकि आप सभी स्टूडेंट्स जो St. Xavier कॉलेज के एंट्रेंस एग्ज़ाम दिए हैं उनके मन में बस अभी यही क्वेश्चन चल रहा होगा कि Cut Off कितना जाएगा। और ऐसे बहुत से स्टूडेंट्स हैं जो मेरे से भी यही क्वेश्चन पूछ रहे थे, तो मैंने सोचा क्यों ना आप सभी के लिए एक ऐसा वीडियो बना दिया जाए जिससे सबका जो क्वेश्चन है उसका आंसर मिल जाए। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम यही चर्चा करेंगे कि एंट्रेंस एग्ज़ाम में Cut Off कितना जाएगा, मेरिट लिस्ट में नाम आएगा कि नहीं आएगा आपका, एडमिशन के लिए कितना मार्क्स चाहिए। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल पर सेट कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसे ही हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने को मिलते रहेगा। और आप चाहे तो Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, आपके ही सपोर्ट के लिए Telegram ग्रुप बनाया हुआ है, वहाँ पर आप अपना जो भी क्वेश्चन हो मेरे से पूछ सकते हैं। अगर आप Telegram ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो Telegram ग्रुप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से जा कर के ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप सभी का एक ही क्वेश्चन है, एंट्रेंस एग्ज़ाम का Cut Off कितना जाएगा। तो जो भी अभी मैं बताने वाला हूँ उससे लगेगा कि यार इसके वीडियो फालतू देख रहा हूँ, पर जो भी अभी मैं बताने वाला हूँ, जो भी आप जानने वाले हैं वो सभी सच है। तो चलिए जो सच है वही आपको बताते हैं। अभी जो आप St. Xavier कॉलेज का एंट्रेंस एग्ज़ाम दे रहे हैं उसका कोई भी Cut Off नहीं है। तो आप सोच रहे होंगे अभी कि क्यों भाई, तो ऐसा इसलिए, चलिए आपको एक एग्ज़ाम्पल लेकर समझाते हैं ऐसा किस लिए। ये एग्ज़ाम्पल रिसेंटली टेंथ जैक बोर्ड का है। इसमें आप देखिए, आप देख पा रहे होंगे जैक बोर्ड के टॉपर्स जो टॉप टेन में टोटल एक सौ सैंतालीस स्टूडेंट्स हैं। यहाँ पर टोटल एक सौ सैंतालीस स्टूडेंट्स हैं और फर्स्ट टॉपर का जो फर्स्ट टॉपर है उसका चार सौ नब्बे मार्क्स आया है और जो टेंथ टॉपर है मतलब दसवां जो टॉपर है उसका चार सौ इक्यासी है। तो मान लीजिए यहाँ पर एक सौ सैंतालीस सीट है, ठीक है, एक सौ सैंतालीस सीट है जिसमें चार सौ नब्बे से चार सौ इक्यासी मार्क्स वाले स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हुआ है। तो अब आप ही बताइए यहाँ पर Cut Off कितना गया। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि चार सौ इक्यासी जो मार्क्स है वो आपका Cut Off गया। तो इसी प्रकार यहाँ कॉलेज में यही बात होगा। अब बात करते हैं कॉलेज का। तो यहाँ पर टोटल तीनों स्ट्रीम में टोटल मतलब तीन सौ चौरासी, तीन सौ चौरासी और तीन सौ चौरासी ऐसे करके सीट है जिसमें सिलेक्शन होना है। यहाँ पर जो एंट्रेंस एग्ज़ाम लिया जा रहा है उसमें टोटल मार्क्स आपके एक सौ साठ का लिया जा रहा है। तो यहाँ पर कितना Cut Off जाएगा ये कह नहीं सकते हैं, जो ज़्यादा मार्क्स लाएगा उसका सिलेक्शन होगा पहले, ठीक है। मान लीजिए तीन सौ चौरासी स्टूडेंट्स का सिलेक्शन होना है, ठीक है, उसमें से जो एक सौ, एक सौ मार्क्स से एक सौ चालीस मार्क्स तक का जो स्टूडेंट्स है उनका सिलेक्शन हो जाता है। तो ऐसा फिर कॉलेज क्यों करेगा कि जिसका एक सौ से कम मार्क्स है उसको लेगा, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप समझ रहे होंगे कि जिसका एक सौ से एक सौ चालीस मार्क्स है उसी में से स्टूडेंट्स का तीन सौ चौरासी सीट फुल हो जाता है, तो फिर कॉलेज उससे कम मार्क्स वाले स्टूडेंट्स को आखिर क्यों लेगा, ठीक है। तो यहाँ पर कटअप कोई मायने नहीं रखता है, बल्कि हाईएस्ट मार्क्स वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनका सिलेक्शन पहले होगा, उसके बाद उससे कम कम मार्क्स वाले स्टूडेंट्स का, उसके बाद उससे कम मार्क्स वाले स्टूडेंट्स का, इस प्रकार मेरिट लिस्ट आएगा। यहाँ कह नहीं सकते कि हाईएस्ट जो मार्क्स होगा कितना जाएगा और तीन सौ चौरासी सीट कितने कम मार्क्स तक में फुल हो जाएगा, ठीक है। तो जो जितने ज़्यादा मार्क्स ला रहे हैं उनका चांस उतना ही ज़्यादा हो रहा है सिलेक्शन होने में यहाँ पर, ठीक है। लेकिन यहाँ पर केवल हाईएस्ट मार्क्स लाना मैटर नहीं करेगा, ऐसा इसलिए क्योंकि एंट्रेंस एग्ज़ाम का जो इंस्ट्रक्शन दिया गया था उसमें साफ-साफ यहाँ पर लिखा हुआ है कि एंट्रेंस टेस्ट में योग्यता प्राप्त करना एडमिशन की गारंटी नहीं देता है। एडमिशन कॉलेज द्वारा प्रकाशित अंतिम मेरिट लिस्ट सूची और कक्षा टेन बोर्ड परिणाम के आधार पर होगा। मतलब कि मान लीजिए जिसका मेरी मैट्रिक में 90% आया है, पर एग्ज़ाम के आधार पर उसका तीन सौ चौरासी सीट में सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है, ऐसे में उसको बोर्ड रिज़ल्ट के आधार पर प्रेफरेंस दिया जाएगा और उसका सिलेक्शन किया जाएगा। लेकिन बाकी स्टूडेंट का जिसका बोर्ड एग्ज़ाम में कम मार्क्स आए हैं, कम परसेंटेज है, उनको जो एंट्रेंस एग्ज़ाम हो रहा है उसमें बेहतर रिज़ल्ट करना होगा, नहीं तो बोर्ड रिज़ल्ट में बेहतर करने वाले स्टूडेंट्स मेरिट लिस्ट में कब्जा कर लेंगे। और तो और यहाँ पर पाँच से छः हज़ार स्टूडेंट फॉर्म अप्लाई किए हैं तीनों स्ट्रीम के लिए, तो समझ लीजिए क्या होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर यही कैलकुलेशन निकला कि जिन स्टूडेंट्स का एंट्रेंस एग्ज़ाम में हाईएस्ट मार्क्स आया है और बोर्ड एग्ज़ाम में भी अच्छा मार्क्स है, तो उनका चांस ज़्यादा होगा सिलेक्शन होने में। तो I hope कि ये छोटा सा वीडियो में जो कुछ भी मैंने बताया वो आपकी समझ में आ गया होगा और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। और ऐसे ही हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके टेंशन को बोलिए बाय बाय, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसा वीडियोस लाते रहूँगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं और एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में।